जय सिया राम। देव दर्शन, धर्म दर्शन की इस यात्रा में आपका स्वागत है, आपका अभिनंदन है। मैं हूं RAMENDRA SINGH CHAUHAN। देव दर्शन, धर्म दर्शन की इस यात्रा में आज चलते हैं दक्षिण भारत। दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश की यात्रा करते हैं। आंध्र प्रदेश में एक स्थान है विजयवाड़ा। विजयवाड़ा में एक अति विशिष्ट धार्मिक स्थान है। इस स्थान को देवी दुर्गा का प्राकट्य स्थल माना जाता है। श्रद्धा, आस्था एवं विश्वास के इस केंद्र को कनक दुर्गा मंदिर के रूप में जाना और पहचाना जाता है। दक्षिण भारत सहित दुनिया के श्रद्धालु इस केंद्र को आध्यात्मिक, धार्मिक, पौराणिक केंद्र मानने के साथ ही अटूट श्रद्धा और विश्वास रखते हैं। तो आइए चलते हैं विजयवाड़ा की सैर के लिए और मां भगवती दुर्गा के दर्शन करते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं। कनक दुर्गा मंदिर आस्था का केंद्र है। श्रद्धा, आस्था एवं विश्वास के केंद्र कनक दुर्गा मंदिर को अद्भुत कहें तो शायद कोई अतिशयोक्ति ना होगी। जी हाँ, दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा स्थित कनक दुर्गा मंदिर की ख्याति भारत सहित दुनिया में है। इन्द्रकेलाद्री पहाड़ी पर स्थित यह दिव्य भव्य मंदिर कृष्णा नदी के तट पर है। मंदिर मुख्य तौर पर मां भगवती दुर्गा को समर्पित है। जानकारों की माने तो सद्भावना विजयवाड़ा चौतरफा पत्थर की विशाल चट्टानों से घिरा था, जिससे कृष्णा नदी का प्रवाह नहीं हो पा रहा था। बासिंदों ने, यहाँ के रहने वालों ने इस पर भगवान शिव की आराधना की, भगवान शिव की तपस्या एवं आराधना की गई। इसके बाद कृष्णा नदी को अपेक्षित प्रवाह मिल गया, अपेक्षित मार्ग मिल गया, जिससे कृष्णा नदी का प्रवाह हो सका। पौराणिक कथाओं की मान्यता है कि अर्जुन ने इन्द्रकेलाद्री पहाड़ी पर तपस्या की थी।
जिससे युद्ध में विजय हासिल कर सकें। जीत के बाद स्थान का नाम विजयवाड़ा पड़ गया। प्राचीन काल में राक्षसों का प्रकोप बढ़ने पर ऋषि इन्द्रकेलाद्री ने पहाड़ी के शीर्ष पर तपस्या की थी, जिस पर दुर्गा देवी ने प्रकट होकर रक्षा का आशीर्वाद दिया था। मां भगवती देवी दुर्गा ने उसी समय इन्द्रकेलाद्री पर्वत को अपना स्थान बना लिया था। यानी मान्यता है कि मां भगवती दुर्गा यहीं पर प्रवास करती हैं, यहीं निवास करती हैं सदैव। कनक दुर्गा मंदिर में दुर्गा के सभी स्वरूप विद्यमान हैं। कनक दुर्गा मंदिर के निकट ही इन्द्रकेलाद्री पर मल्लेश्वर स्वामी का भी दिव्य भव्य मंदिर है। इस मंदिर में कनक दुर्गा, मल्लेश्वर एवं कृष्णा नदी स्वरूप में विद्यमान है। कनक दुर्गा मंदिर में ओम की दिव्यता भव्यता देखते ही बनती है। निकट ही प्रकाशम बैराज है। प्रकाशम बैराज अर्जुन का तप स्थल माना जाता है। मान्यता है कि इसी स्थान पर महाभारत से पूर्व इसी स्थान पर अर्जुन को अस्त्र शस्त्र प्राप्त हुए थे। खास तौर से यहाँ शिवलीला एवं शक्ति महिमा का वर्णन है। शक्ति महिमा एवं शिवलीला का प्रसंग वर्णन क्षेत्र को आध्यात्मिक बना देता है। सामान्यतः देखें तो कनक दुर्गा मंदिर विजयवाड़ा का पर्याय बन गया है। कनक दुर्गा मंदिर एवं विजयवाड़ा का आध्यात्मिकता प्राचीन काल से ही तीर्थयात्रियों के आकर्षण का केंद्र रहा है। विशेषज्ञों की माने तो वेदों एवं शास्त्रों में यहाँ की धार्मिकता एवं आध्यात्मिकता का उल्लेख है। कनक दुर्गा एवं अन्य देवी देवताओं का यहाँ स्वयंभू प्राकट्य माना गया है। यानी देवी देवता कनक दुर्गा सहित अन्य देवी देवता यहाँ स्वयं प्रकट हुए हैं। आत्म प्राकट्य होने के कारण विजयवाड़ा को अत्यंत शक्तिशाली माना जाता है। दशहरा पर्व कनक दुर्गा मंदिर में खास तौर से उल्लास पूर्वक मनाया जाता है। कनक दुर्गा महोत्सव का 10 दिवसीय आयोजन होता है। यह आयोजन चंद्र तिथि के आधार पर निर्धारित होता है। स्थानीयता में इसे अलंकाराम कहा जाता है। दशहरा पर कनक दुर्गा की विशेष पूजा अर्चना की जाती है।
सरस्वती पूजा एवं थेपोत्सवम विशेष महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके अलावा कनक दुर्गा मंदिर में शकंभारी उत्सव भी प्रमुखता से आयोजित होता है। यह उत्सव कनक दुर्गा से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए है कि कृषि उपज, सब्जियां, भोजन आदि का आशीर्वाद दें, जिससे जीवन यापन एवं भरण पोषण हो सके। यह इंद्रधनुषी उत्सव विशेष ख्याति रखता है। कनक दुर्गा मंदिर को विजयवाड़ा का दिल कहें तो शायद कोई अतिशयोक्ति न होगी। मां भगवती कनक दुर्गा मंदिर की यात्रा के लिए सभी आवश्यक संसाधन भारत सहित दुनिया भर से उपलब्ध हैं। निकटतम एयरपोर्ट विजयवाड़ा है। विजयवाड़ा एयरपोर्ट से कनक दुर्गा मंदिर की दूरी करीब 20 किलोमीटर है। निकटतम रेलवे स्टेशन विजयवाड़ा में ही है। विजयवाड़ा से हैदराबाद की दूरी करीब 275 किलोमीटर है। श्रद्धालु, यात्री, पर्यटक सड़क मार्ग से भी कनक दुर्गा मंदिर की यात्रा कर सकते हैं। आपने इस वीडियो को देखा, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो, आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप लाइक करते हैं तो हमारा प्रोत्साहन होता है, हमारा मोटिवेशन होता है। आपने वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।